नमस्कार दोस्तों, आपका O2 Academy के चैनल पर स्वागत है और मैं हूं कृतिका शर्मा। सो, आज इस वीडियो में हम एक टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं छोटा सा, जो आपका न्यूज़ में था, विच I am hoping कि आप न्यूज़पेपर अच्छे से कवर कर रहे हैं। सो इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन पेज में आया था that why Himachal Pradesh wants geographical indication status for five products. So आज का जो टॉपिक है उसमें हम फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे what is this GI tag, ये हम क्यों चाहते हैं, कौन सी वो फाइव आइटम्स हैं और इसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं एज अ स्टेट हमारी इकोनॉमी को या हमारे लोकल जो मर्चेंट्स हैं उनके लिए, जो डेली इन चीज़ों को बना रहे हैं या उगा रहे हैं उन लोगों के लिए। सो, ये है हमारी वीडियो। उसके अलावा if you want to contact me you can text me on this Instagram handle and in lectures के पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel पर मिल जाते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। उसके अलावा आप हमारी ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं फ्रॉम द प्ले स्टोर, जहां पर आपको बहुत सारा मटेरियल, काफ़ी इंटरैक्टिव प्लेटफॉर्म आप लोगों के लिए यहां पर ये बनाया गया है। So you can go and check it out as well. So starting करेंगे हम कि what is this GI tag. तो देखिए बहुत सारे यहाँ पर टर्म्स आते हैं, intellectual property rights, patents, copyrights. So ये सब चीज़ें जो हैं ये आप प्रॉपर इकोनॉमी में भी पढ़ते हैं या और भी सब्जेक्ट्स में पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे हम अगर GI टैग की बात करें तो ये एक ट्रेडमार्क की तरह काम करता है। बेसिकली इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स ही यहाँ पर इसके हैं। सो ये किसी भी कोई भी एक जगह है, वहाँ की कोई एक स्पेशलिटी है, वहाँ पर कुछ इस तरीके की चीज़ है जो कहीं और नहीं होती है, उसके कुछ यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उसकी कोई क्वालिटी है, रेप्यूटेशन है, उस चीज़ को एक GI टैग, बेसिकली एक टैग दे दिया जाता है जहां पर उसकी जो आइडेंटिटी है उसको बचा लिया जाता है। अब ये एक इंडिविजुअल, एक पर्सन को ना देकर एक टेरिटरी को दिया जाता है, राइट। ये बहुत अलग अलग फील्ड्स में दिया जाता है, जैसे एग्रीकल्चर में भी मिलता है, नेचुरल है, मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हैं। जैसे Himachal में ऑलरेडी आठ GI टैग्स दे दिए गए हैं। एग्रीकल्चर में अगर आप देखें तो बासमती है, राइट। उसके अलावा हम मैन्युफैक्चर्ड गुड्स में देखें तो आपकी Kullu shawl है या किन्नौरी शॉल है, तो ये सब आपके मैन्युफैक्चर्ड गुड्स में आ जाते हैं। बेसिकली हैंडलूम है, सो इसमें आ जाता है, राइट। अगर इसकी हम बात करें कि कब ये शुरू हुआ तो दैट इज डब्ल्यूटीओ ने एक अग्रीमेंट साइन किया जिसका नाम था ट्रिप्स। अब ट्रिप्स क्या है आपका? Trade related aspects of intellectual property rights. इसमें क्या बात की गई कि वही कि एक कोई जो स्पेशलिटी है उसे हम बचाएंगे वहाँ की और उसको एक टैग दिया जाएगा और उसके राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाएगा और गवर्न किया जाएगा। जैसे कि इसमें कितने टाइम के लिए ये वैलिड रहता है, फिर कब इसके लिए रिन्यूअल करना है, सो ये सब चीज़ें इसमें दी गई।
क्योंकि इंडिया भी इसका यहाँ पर मेंबर था, तो 1999 में हमने भी एक एक्ट पास कर दिया जिसका नाम था geographical indication of goods registration and protection act, right. So इसमें हमने बात देखा कि 10 साल तक इसका टर्म रहेगा, उसके बाद इसे रीन्यू किया जाएगा, ठीक है। इसको एडमिनिस्ट्रेटर कौन करेगा, वो है आपका controller general of patents design and trademark. कौन से डिपार्टमेंट के अंडर रहेगा, so that is the promotion of industry and internal trade. ये वही है, अभी तो DPII हो चुका है, ये पहले ये डिप हुआ करता था, that is the department of industrial policy and promotion. So ये आपका पहले इसका नाम चेंज हुआ है, ये याद रखना है। And ministry of commerce and industry, इनके अंडर बेसिकली जो आपके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स हैं, कौन सी आइटम को GI टैग दिया है, नहीं दिया है, अभी प्रोसीजर में है, तो ये सब ये वाले जो आपके यूनिट्स हैं ये यहाँ पर देखते हैं। अब ये GI टैग इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, तो देखिए सबसे पहली चीज जो हम लोगों को बहुत प्रिय होती है दैट इज हमारी जो धरोहर है, जो हमारा एक लेगेसी है, वो आगे बढ़ती रहनी चाहिए। क्योंकि एज वी नो कि जो मॉडर्न एक मेन स्ट्रीम कल्चर है उससे हर चीज़ अफेक्ट होती है, तो अगर जो ये चीज़ें हैं ये गुम हो जाएंगी वक्त के साथ में तो इनका प्रोटेक्शन नहीं रहेगा। हेंस GI टैग से क्या होता है कि उन्हें एक मान्यता मिल जाती है, उन्हें एक आइडेंटिटी बेसिकली मिल जाती है एंड वो उसको बचा कर रख सकते हैं और वहाँ पर उन्हें इंपॉर्टेंस मिलती है। तो पहली चीज़ आ गई ये। दूसरी चीज़, जो आपके लोग इन्हें बनाते हैं, आपके फार्मर्स हैं, कुक्स हैं, आर्टिसंस हैं, या जो भी प्रोफेशनल्स इन्हें यहाँ पर बनाते हैं, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर लिया जाता है। अब क्यों, अगर जैसे एक फैमिली है उसमें कोई आर्टिसंस वर्क करते हैं, कोई प्रॉपर चीज़ बनाते हैं, लेकिन एक टाइम के बाद वो IT सेक्टर को मूव कर रहे हैं एंड एक टाइम के बाद क्या होगा, वो आपकी जो आर्टिसंस की क्रिएटिविटी है वो ख़त्म हो जाएगी, वो उसी जनरेशन के साथ चली जाएगी। हेंस जब हम इन्हें ऐसे एक मान्यता देते हैं तो उन्हें हम आगे फ्यूचर के लिए बचा लेते हैं, ठीक है। सेकंड आ जाता है जो प्राइसेस हैं। अभी जो एक मेन मार्केट है उसमें कॉम्पीट करने के लिए इनके पास सोर्सेज नहीं हैं, इतने ज़्यादा ये स्ट्रांग नहीं है। हेंस जब इन्हें GI टैग मिलता है तो इनकी एक इंपॉर्टेंस बन जाती है, जिसकी वजह से ये अपने प्राइसेस को, इनकी क्योंकि स्पेशलिटी है, अब जैसे रसगुल्ला है जो आपका बंगाल का है वो कहीं और नहीं बिकेगा, हेंस उसकी एक स्पेशलिटी है, वहाँ के जो लोग हैं उसे उसी तरीके से बेचेंगे और प्राइसेस भी उनके होंगे, राइट। ये सेल्स को और जो आपके एक्सपोर्ट्स हैं उन्हें बूस्ट करता है। और फिर जो मैंने आपको बताया हिस्टोरिकल और कल्चरल सिग्निफिकेंस तो रहता ही है, अपनी लेगेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है। देन आता है इनका नाम कहीं और मिसयूज नहीं किया जा सकता। फॉर एग्जांपल आपकी Kullu shawl है तो वो आपको कोई भी ऐसे नहीं बेच सकता कि ये आप Kullu shawl खरीद लीजिए। क्यों? क्योंकि वहां पर GI लोगो आपको मिल जाएगा, यूनिक एक GI नंबर होता है जो हर एक आइटम को मिला हुआ है ऑलरेडी। जैसे अगर आप देखें Kullu shawl I guess 135 जो है इसका यूनिक GI नंबर है। इस तरीके से हर आइटम को दिया जाता है। अगर आप इनकी एक वेबसाइट देखेंगे एचपी की, स्पेशली GI टैग्स वाली जो आइटम है वो वहाँ पर बिकती हैं और उनकी स्पेशलिटी लिखी होती है, उनका यूनिक GI नंबर लिखा होता है, कौन से साल में उन्हें GI टैग मिला। सो इस तरीके से वहाँ पर उनकी सेल परचेज की जाती है एक बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से और अच्छे प्राइसेस पर, राइट। जो Himachal है वो आपका पहला स्टेट था पॉलिसी बनाने वाला इसी के ऊपर, the registration and the protection of geographical indication of goods in Himachal Pradesh. Hence so ये ऐसा भी नहीं है कि आप खुद अकेले जाके कोई पर्सन जो है आगे जाकर फाइल करता है, आपका HP पेटेंट Information सेंटर है जो आपके लिए यहाँ पर फाइल करेगा। जैसे बहुत सारी अभी हमारी आइटम्स हैं जो ऑलरेडी एग्जामिनेशन में हैं, हम आगे बढ़कर फाइव आइटम्स अभी हमने बोली, तो ये इन लोगों ने फाइल किए होंगे, फिर ये इसके फीचर्स बताएंगे कि इस तरीके से ये यूनिक है, इंपॉर्टेंट है, हेंस इसे GI टैग मिलना चाहिए। ठीक है, अभी अगर हम देखें तो ये आपकी आइटम्स हैं, जैसे इन्हें मिला हुआ है, चंबा रुमाल है, किन्नौरी शॉल है, Kullu shawl है, कांगड़ा टी, कांगड़ा पेंटिंग, काला जीरा एंड चिल्ली ऑयल। जो one more is basmati. Basmati इसमें इसलिए नहीं लिखी हुई है क्योंकि ये आपके हिमालयन स्टेट को साथ में मिली थी, ये अलग से ऐसे Himachal को नहीं मिली, ये दिया गया कि जो हिमालयन स्टेट्स में हैं उनमें बासमती जो उगाई जाती है उसे GI टैग यहाँ पर दिया गया। सो इस तरीके से इनके पास ऑलरेडी है। एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ आती है, जब भी आप इनकी कोई भी साइट अगर प्रॉपर इंडिया की गवर्नमेंट की देखेंगे तो वहाँ पर अलग अलग स्टेटस दिए जाते हैं। जैसे कि एक आता है आपका रजिस्टर्ड, कि दैट मीन्स इस आइटम को ऑलरेडी GI टैग मिल चुका है। फिर आ गया जैसे एग्जामिनेशन, यानी कि एग्जामिनेशन अभी इसको अंडर एग्जामिनेशन है, देखा जा रहा है कि ये यूनिक है भी कि नहीं है। फिर आता है री एग्जामिनेशन, यानी कि हो सकता है फर्स्ट टाइम में मना कर दिया गया तो आपने दूसरी बार फाइल किया, थ्री इयर्स का इसमें पीरियड होता है, आपके कोई डॉक्यूमेंट छूट गए हैं इस तरीके, तो वो री एग्जामिनेशन में आ गया। फिर लास्ट आपका अबैंडन्ड, अबैंडन्ड का मतलब है वो अब जो है यहाँ पर ख़त्म हो चुका है, आप इसके लिए GI टैग फिर से फाइल नहीं कर सकते हैं। काफ़ी लॉन्गर पीरियड के लिए वहाँ पर लाइन में पड़ा रहा, लेकिन इसकी कोई स्पेशलिटी यहाँ पर देखने को नहीं मिली। सो, इस तरीके से हमें देखने को मिले। जैसे पेंडिंग GIS की अगर हम बात करें, लेकर वेयर फर्नीचर है, ये जो ये है आपका, ये आपका अबैंडन्ड लिस्ट में जा चुका है। Uh, उसके अलावा लाहौल स्पीति वूल वीविंग है, सो ये भी आपका अबैंडन में था। या इस या ऐसा भी हो सकता है अबैंडन में तभी भी चला जाता है जब आपके डॉक्यूमेंट्स जो थे वो पूरे नहीं थे, जो भी आपने सबमिट करवाना था, एंड आपको टाइम पीरियड भी दिया गया था, उसमें भी आपने उस पर कोई एक्शन नहीं दिखाया, हेंस वो आपका अबैंडन प्रोडक्ट में चला गया। फिर आता है आपका चंबा पेंटिंग, चंबा चप्पल, सिरमौरी लोई, दंगड़ा एंड चिलकोजा। सो, इनके लिए भी हम कह रहे हैं कि इनके लिए भी हमें GIS यहाँ पर चाहिए। जैसे दंगड़ा आपका इम्पोर्टेंट इसलिए है कि जो आपकी गिरी रिवर है, वो सिरमौर में से जाती है। तो दो यहाँ पर पार्ट बनते हैं, ट्रांसगिरी एंड सिसगिरी। सो ट्रांसगिरी में एक ट्राइब रहती है, उनका ये वेपन है बेसिकली दंगड़ा, यानी कि कोई नाइफ के जैसे दिखता है। और ये जो सिरमौरी लोई है, एक कम्युनिटी है वहाँ पर, हाथी कम्युनिटी, उन लोगों में ये जो लोई है बेसिकली एक अटायर है उनका, जो यहाँ पर जिसके लिए ये GI टैग यहाँ पर मांग रहे हैं। Then comes what are the five products जिनके लिए अभी ये इस न्यूज़ में स्पेशल चीज़ें बताई गई। ये हमने पहले भी इस साल के शायद स्टार्टिंग में भी न्यूज़ आई थी जहाँ पर इन पांच चीज़ों का मेंशन किया गया था। तो पहली है आपकी करसोग की कुल्थ। कुल्थ या कोल्थ की दाल भी इसे कहते हैं। स्पेशली जिन लोगों को स्टोन की प्रॉब्लम होती है, किडनी स्टोन्स होते हैं, उनको बहुत रेकमेंड किया जाता है कि उन्हें सिर्फ इसे भिगो के खाना है। सो हॉर्स ग्राम इसे हम कहते हैं। एंड करसोग की बहुत फेमस है क्योंकि बहुत ही फर्टाइल आपका एरिया है। ये आपका मंडी डिस्ट्रिक्ट में आता है एंड भाल वैली में आता है, जिसे हम सुंदरनगर वैली भी कहते हैं। हेंस इसमें इस ये डिफरेंट तरीके का कुल्थ यहाँ पर उगता है, जो माना जाता है कि पर्टिकुलरली कुछ स्पेसिफिक माइनो एसिड हैं जिनमें रिच है, हेंस यहाँ पर इसकी स्पेशलिटी बन जाती है करसोग के कुल्थ। नेक्स्ट आ गया आपका पांगी की Thangi. तो पांगी वैली हम सब लोग को पता है, पांगी वैली काफ़ी ज़्यादा फेमस है, तो चंबा वैली के एकदम साथ में है। और यहाँ पर एक नट उगाई जाती है बेसिकली। अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो ये आपकी एकदम हेजल नट के जैसे देखने को मिलती है। यहाँ पर ये उगाई जाती है एंड then ये है। सो, माना जाता है कि इसमें कुछ डिफरेंट टाइप का एक फ्लेवर है, एक्स्ट्रा स्वीट है, यूनिक फ्लेवर है, hence we are asking for GI tag. Then comes the Chamba metal craft. जो चंबा का मेटल क्राफ्ट है वो काफ़ी टाइम से फेमस है, क्योंकि यहाँ के जो राजा होते थे पहले उनके ऑलरेडी uh, जो आर्टिसन थे, उनके शिल्पकार थे, वो यहाँ पर बनाया करते थे इन्हें। जैसा कि आप देख सकते हैं जब आप आर्ट एंड आर्किटेक्चर पढ़ते हैं तो वहाँ पर भी इनका स्पेसिफिक मेंशन किया जाता है। हेंस तो इसका जो ट्रेड है वो हम फिर से प्रमोट करना चाहते हैं। हम चाहते नहीं हैं कि ये जो एक क्रिएटिविटी है, आर्टिस्ट्री है, ये टाइम के साथ ख़त्म हो जाए। हेंस इसे हम पॉपुलर करना चाहते हैं, क्योंकि इनके बहुत सारे ऑलरेडी कार्विंग्स की हुई हैं इन्होंने, जो यहाँ के देवी देवता हैं, तो हम इसके लिए भी यहाँ पर GI टैग की मांग कर रहे हैं। फिर आ गया Chamba Chukh. सो ये ऑलमोस्ट जो भी Himachal में रहते हैं उनको पता ही होगा, ये एक लाल मिर्च की चटनी है। बेसिकली डिफरेंट टाइप के फ्लेवर्स इसमें डाले जाते हैं, मीठा भी होता है, गुड़ भी होता है, जो आपके गलगल है उसकी जो खट्टापन है वो भी डाला जाता है। Hence it's a very flavourful chutney जो यहाँ पर बनाई जाती है काफ़ी ट्रेडिशनल और यूनिक तरीके से। इसके लिए हमें GI टैग चाहिए। उसके अलावा इसकी जो प्रैक्टिस है अब वो कम हो गई है, जो घर है आपके विलेजेस हैं वहाँ पर थोड़ी बहुत बनाई जाती है, लेकिन कम हो चुकी है। हेंस हम क्या चाहते हैं कि हम इसको प्रमोट करें और छोटे इंडस्ट्रियल लेवल पर छोटी छोटी इंडस्ट्रीज लगाएं, जब इसका आगे बेसिकली हम इसे बाहर भेजें, इसका जो है यहाँ पर कारोबार किया जाए। तो Chamba Chukh जो है आपकी एक लाल मिर्च की चटनी है। फिर आ गए आपके भरमौरी राजमा, जिन्हें हम कुगतालू राजमा भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये कुगती पास के आसपास यहाँ पर उगाए जाते हैं, वहाँ पर उगाए जाते हैं। भरमौर आपका चंबा डिस्ट्रिक्ट का एरिया है, ये हम सब लोग को पता है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो दैट इज कुकतालू राजमा, ये याद रखना है, कुगती पास में क्योंकि ये उगाए जाते हैं। इनका क्या स्पेशलिटी है, अलग यूनिक फ्लेवर की बात की जा रही है और प्रोटीन, कुछ एक्स्ट्रा रिच प्रोटीन्स की यहाँ पर हम इसमें बात कर रहे हैं। सो, तो यहाँ पर क्या होगा बेसिकली, हम यहाँ पर आगे बढ़कर जो काउंसिल है वहाँ पर अप्लाई करेंगे कि हमें GI स्टेटस चाहिए इन चीज़ों के लिए। फिर जो आपका controller general of patent design and trademark है वो लोग देखेंगे, एग्जामिनेशन में जाएगा ये कि हाँ ये जो इन्होंने क्लेम्स किए हैं कि हमारे इतने अच्छे वाले फीचर्स हैं, यूनिक फ्लेवर हैं, इन चीज़ों का ध्यान देखा जाएगा वहाँ पर। और उसके बाद में इन्वेस्टिगेशन के बाद जो है प्रॉपर इसमें यहाँ पर GI टैग दिया जाता है। एंड GI की जो एक प्रॉपर टाइम पीरियड है वो दो से चार साल रहता है, बिकॉज अच्छे से इसको किया जाता है। Hence this is the story of the GI tags. So guys that is it for today. Uh, उसके अलावा हमने GI टैग्स पे पहले भी एक वीडियो किया था जिसमें ये जो आपके आठ आइटम्स थे इनको मैंने अच्छे से डिस्कस किया है, उसमें उनकी स्पेशलिटीज़ भी बताई हैं। So that will be in the description box, उसके अलावा आई बटन में भी आपको मिल जाएगा। And do check it out. So have a good day and all the very best.